आंवलखेडा में पूर्व बैंक कर्मी की हत्या उसके दोस्त ने ही की थी। हत्या ब्याज पर लिए गए रुपयों का तगादा करने पर की गई थी। बरहन पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर उसके कब्जे से तमंचा और मोबाइल बरामद किया है।
आंवलखेड़ा बहरैन लेन देन को लेकर गढ़ी हज्जू में पूर्व बैंक कर्मी की हत्या की गई थी। आरोपी ने पहले उसका गला दबाया, उसके बाद पीठ में गोली मार दी थी। बहरैन पुलिस ने आंवलखेड़ा से हत्यारोपी को गिरफ्तार कर हत्याकांड का खुलासा किया। उसकी निशानदेही पर तमंचा और मोबाइल बरामद कर लिया। डीसीपी पश्चिम सोनम कुमार ने बताया कि गढ़ी हज्जू से शनिवार को गाँव आंवलखेड़ा निवासी कोमल सिंह का शव बरामद किया गया था। उसकी हत्या कर दी गई थी। मृतक के पुत्र विष्णु ने बताया कि शुक्रवार देर शाम करीब आठ बजकर तीस मिनट पर किसी व्यक्ति के फोन पर वह घर से चले गए थे। इस संबंध में थाने पर हत्या का मुकदमा दर्ज किया गया था। थाना अध्यक्ष भरन कुलदीप सिंह, एसओजी तथा सर्विलांस की देखरेख में टीम को लगाया गया था। टीम ने मुखबिर की सूचना पर आरोपी सूरज कुशवाहा पुत्र देवेंद्र कुशवाहा निवासी आंवलखेड़ा बरहन को बैनई पैत के बम्बा के पास से गिरफ्तार किया। पचास हजार के स्थान पर नब्बे हजार मांग रहा था। डीसीपी सोनम कुमार ने बताया, कोमल सिंह ने आरोपी सूरज को पचास हजार रुपए उधार दिए थे। वे ब्याज समेत नब्बे हजार रुपए मांग रहा था। पैसे मांगने के दौरान अभद्र भाषा का प्रयोग कर रहा था। उससे सूरज गुस्से में आ गया और उसे फोन करके घर से गढ़ी हज्जू पर बुलाया। गला दबाने के बाद मारी गोली। पूछताछ में आरोपी सूरज ने बताया, कोमल को मारने के लिए पहले गला दबाया, उस, जब उसकी मौत नहीं हुई तो उसको गोली मार दी। मारने के बाद उसके मोबाइल को तोड़कर गड्ढे में दबा दिया था। थाना अध्यक्ष बरहन कुलदीप ने बताया, आरोपी की निशानदेही पर तमंचा और मोबाइल बरामद कर लिया है। आरोपी के खिलाफ कार्रवाई कर जेल भेज दिया है। Sea News के लिए आजाद सिंह सिसोदिया की रिपोर्ट।